हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं राजकुमार सिंह आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज career will के ऑफिस में मिलने आए हैं हमसे पवन हरियाणा से। पवन का सिलेक्शन हुआ है हरियाणा में शिफ्ट अटेंडेंट की पोस्ट पे, और पवन ने तैयारी career will App का जो ऑनलाइन बैच आया हुआ था हरियाणा alm का, उसी बैच को ज्वाइन किया था और उन्होंने नौकरी हासिल की। लगभग डेढ़ दो महीना हो भी गए हैं इनको ज्वाइनिंग किए हुए, फरवरी में ज्वाइन किया था तो तीन चार महीने हो गए हैं। तो हम पवन से डिस्कस करेंगे कि पवन ने तैयारी वगैरह कैसे की है। शायद आप पहले मिल भी चुके हो, एक छोटा सा इंट्रो वीडियो पहले भी बना हुआ है इनके साथ। तो सबसे पहले पवन को बहुत बहुत बधाई देते हैं। पवन की मुलाकात अभी थोड़ी देर पहले राकेश यादव सर से भी हुई है, सर से भी इन्होंने आशीर्वाद अपना लिया है। तो पवन बहुत बहुत बधाई हो। तो जितने भी बच्चे मुझे इस वक्त देख रहे हैं, आपके जो दोस्त देख रहे हैं, उन सबकी तरफ से आपको बहुत बहुत बधाई। और ये छोटा सा तोहफा है career will की तरफ से आपके लिए। ये ये जो पवन को मिल रहा है आपको भी मिल सकता है, लेकिन उसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा मेहनत से। सिर्फ रील्स देखोगे तो उससे काम नहीं चलेगा। इसके अंदर जो है career will की देखो पेन है, आप पेन मांगते रहते हो ना बार बार, पेन है, डायरी वगैरह है, देख सकते हो आप क्या क्या इसमें है। ये सारी चीज़ें हैं। तो अगर आपको ये चाहिए तो आपको नौकरी हासिल करनी पड़ेगी। और पवन ढेर सारी मिठाइयाँ भी लेकर के आए हैं, तो मिठाई पवन को खिलाते हैं। लीजिए, खाओ, शर्माओ मत, खाओ। हाँ देखो मिठाइयाँ तो मैं कम खाता हूँ, लेकिन आज ऐसे मौके पर मैं मिठाइयों से परहेज बिल्कुल भी नहीं करूँगा। एक नहीं बल्कि दो दो मिठाइयाँ मैं खाऊंगा। हम्म ऐसी एक नहीं बल्कि चार चार डब्बे की मिठाइयाँ पवन लेकर के आए हैं कि सर आप आज जितना खा सकते हो मिठाई खाओ, क्योंकि पवन को पता था मैं मिठाइयाँ खाता हूँ। हाँ आजकल मैंने मिठाइयाँ ज़रूर कम कर दी खानी। हम्म हम्म लीजिए, ये देखो छोटी वाली गुलाब जामुन है, ये हरियाणा कहाँ से खरीदी आपने मिठाई? हरियाणा से या दिल्ली से?
ये दिल्ली से।
अच्छा दिल्ली से। पवन इतनी मिठाइयाँ लेकर के आए हैं, कम से कम सौ लोग मिठाइयाँ खा सकते हैं। कितने डब्बे मिठाइयाँ लेकर के आए हैं? आठ दस डब्बे लेकर के आए हैं पवन। सर लोग खाए हैं, अभी स्टाफ भी खाएगा, मैं भी खा ही रहा हूँ। ये देखो मिठाइयाँ तो बच्चे लेकर के आते हैं, उसको हमने सेलिब्रेट किया ही।
आप में से बहुत नालायक ऐसे हैं जो सिलेक्शन के बाद बोलते हैं सर आएंगे, मिलने आएंगे, मिठाई लेकर के आएंगे, और बिल्कुल नकारे हो जाते हैं नौकरी पाने के बाद, क्योंकि नौकरी पाने के बाद तुमको मतलब तो रहता नहीं सर से, सर नौकरी मिल गई अब तो काम खत्म। लेकिन पवन मिलने आए हैं और मिलने आए हैं, लगभग फरवरी में आपकी ज्वाइनिंग हुई है। इन्होंने बहुत सुंदर सुंदर तोहफा लेकर के आए, मिठाई भी लेकर के आए हैं। ये भगत सिंह के पत्र करके एक बुक है, बुक पढ़ना मुझे बहुत पसंद है, ये बुक लेकर के आए हैं। ये बुक इन्होंने पढ़ी भी है, आपने पढ़ी है बुक? तो पवन को ये बुक पसंद है तो इसलिए बुक भी लेकर के आए हैं। बुक तो टीचर का गहना होती है, एक बुक हो चाहे पेन हो, ये टीचर का श्रृंगार होती है। हाँ, कुछ चीज़ें जो ऑकवर्ड ज़रूर थी वो भी पवन लेकर के आए हैं। ये रिंग लेकर के आए हैं पवन, जो उम्मीद बिल्कुल भी नहीं थी, और ये तनिष्क की है, और इन्होंने अपनी पूरी एक महीने की सैलरी इस रिंग पे खर्च कर दी है। और एक तुम नालायक हो, मिलने तक नहीं आते हो मिठाई लेकर के। ये रिंग है, इसको मैं हमेशा संभाल करके रखूँगा। देख पा रहे हो आप, पूरे एक महीने की सैलरी इन्होंने खर्च की इस रिंग पे। और पवन से कुछ डिस्कस कर लेते हैं, इन्होंने अपनी तैयारी वगैरह को कैसे किया है। पवन, आपका घर कहाँ पे हरियाणा में?
डिस्ट्रिक्ट सिरसा में है सर।
एक सेकंड। हम्म
सर मेरा घर डिस्ट्रिक्ट सिरसा में है, सवाला सेकंड गांव है मेरा।
हम्म, पास में आ जाओ, इधर, हम्म, इधर आ जाओ थोड़ा सा।
मेरा घर सर डिस्ट्रिक्ट सिरसा में गांव सवाला सेकंड में है
हम्म।
जी।
आ, पवन की शादी वादी हो गई है। पवन के बच्चे कितने बच्चे पवन आपके?
एक लड़का है सर, साढ़े छः साल का।
साढ़े छः, साढ़े छः साल का एक बच्चा भी है पवन का। और पवन आ, सरकारी नौकरी पाने की उम्मीद हार चुके थे, थी उम्मीद क्या सरकारी नौकरी पाने की?
क्योंकि सर एक एज हो गई थी हमारी, तो एज हो एक एज होने के बाद में मतलब थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है।
हम्म।
और उसके बाद में फिर आप जैसे लोगों का साथ मिला और मेरी पढ़ाई के अंदर टेक्निकल में दोबारा से रुचि बनी और उसके बाद में ये जॉब हासिल हुई है। तो क्योंकि एक उम्र के बाद में मुश्किल हो जाता है, क्योंकि और एज की तरफ हम चलना स्टार्ट हो जाते हैं।
क्या उम्र होगी आपकी लगभग?
मेरी सिर्फ थर्टी फोर जी।
थर्टी फोर है। कई बार आप 28-30 साल के होते हो तो हिम्मत हारने लगते हो कि सर 27 के हो गए, 28 के हो गए, 30 के हो गए, नौकरी कैसे मिलेगी। पवन 34 साल की उम्र में नौकरी हासिल करते हैं, शादी हो गई। शादी हुए कितने साल हो गए लगभग?
अभी सर नौ साल हो गए सर।
शादी हुए 9 साल हो गए, यानी एक बीवी को, बच्चे को संभालते हुए उन्होंने तैयारी की है, जो बीच में प्राइवेट जॉब भी की है। तो आप कई बार जो बहाने बनाते हो उसका कोई मतलब नहीं है। अगर आपके पास इच्छा शक्ति है, फोकस्ड हो कि आप पढ़ सकते हो तो नौकरी हासिल कर सकते हो। पहली नौकरी पवन की, इसके पहले कोई भी गवर्नमेंट जॉब इन्होंने क्रैक नहीं किया है, है ना?
यस सर। हाँ जी सर।
पवन, या जरा जो आप नौकरी आपने हासिल की उसके बारे में थोड़ा सा बताइए, जो बच्चे नए होंगे, कौन सा एग्जाम था, कितनी वैकेंसी थी, कैसे आपने तैयारी वगैरह की, क्या एग्जाम पैटर्न वगैरह था?
सर हरियाणा में सी
अब पकड़ लो, थोड़ा सा बोलो आप आराम से। हम्म।
सर हरियाणा में सी टी पहले हमारा सी टी प्री हुआ था और उसके बाद में सी टी मेन एग्ज़ाम होता है। उसके अंदर हमारी टेक्निकल की पोस्टें निकली हुई थी, alm और एस ए की लगभग साढ़े छः हज़ार के प्लस पोस्टें थी। और उसमें सर मेरा डी एच बी वन में शिफ्ट अटेंडेंट के पद पर सिलेक्शन हुआ है इसके अंदर।
एग्ज़ाम पैटर्न वगैरह कैसा था?
एग्ज़ाम पैटर्न में sir C T pre C T pre के अंदर तो जैसे नॉन टेक्निकल एग्ज़ाम होता है, मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश, हिंदी, और जो सी टी मेन एग्ज़ाम है उसके अंदर सत्तर परसेंट टेक्निकल पोर्शन आया था, जिसमें सर का पढ़ाया हुआ लगभग हंड्रेड परसेंट मैंने कवर कर दिया था, दो या तीन परसेंट क्वेश्चन के अंदर डाउट था।
थोड़ा और पास में हाँ।
और बाकी जो था वो नॉन टेक्निकल था, जिसमें मैथ भी था, रीजनिंग भी था, हरियाणा जीके भी था और कंप्यूटर भी था और कुछ नेशनल जीके भी था।
हाँ, पवन ने career will पे ही ऑनलाइन बैच आया था एक iti electrician वाला ज्वाइन किया था आपने हरियाणा alm का ज्वाइन किया था कौन सा?
हरियाणा एल एम एस ए का ज्वाइन किया था।
Haryana alm oblique shift attendant का एक बैच आया था उससे ज्वाइन किया था। और क्लास में बहुत परेशान भी करते थे पवन सर ये भी पढ़ाइए वो भी पढ़ाई करते थे ना पवन को लगता था ये भी एग्जाम में आएगा वो भी एग्जाम में आएगा लेकिन आप एग्जाम देने के बाद आपको क्या लगा जो पढ़ाया गया वो पर्याप्त था या कम था?
यस सर। सर मतलब जो हमारे आपने जितना पढ़ाया था उस उसे उस हिसाब से देखें तो एग्ज़ाम का कुछ लेवल भी नहीं था, मतलब मैंने तो बहुत अच्छी तैयारी कर रखी थी। और आपको जैसे भी मैंने बताया है भी जो सत्तर परसेंट का टेक्निकल पोर्शन आया था वो सारा का सारा मेरे को आ, आ रहा था। दो या तीन जो थे वो डाउट वाले पर्सन थे, जिसमें दोनों ऑप्शन सेलेक्ट हो सके सेलेक्ट हो सकते थे।
यानी पवन ने टेक्निकल की तैयारी यहाँ से की थी और जो सवाल इनको करवाए गए थे इनका कहना है कि हमने तैयारी तो सर बहुत अच्छी कर रखी थी, सवाल तो काफ़ी आसान आसान आए थे। कई बार आपको पता नहीं होता, आपको लगता है ये भी पढ़ा दिया जाए वो भी पढ़ा दिया जाए, लेकिन जो टीचर आपको पढ़ाता है उसको पता होता है कि किस लेवल तक के सवाल आएंगे, तो जहाँ तक के भी सवाल आ सकते हैं उससे थोड़ा ऊपर ही आपको पढ़ाया जाता है। तो हरियाणा alm का पेपर तो काफ़ी ईजी था। और मैं आपको बता दूँ एक हज़ार से ज़्यादा बच्चे मेरे हरियाणा alm में सेलेक्ट हुए हैं, मोर देन वन थाउजेंड। सारे बच्चों से मुलाकात नहीं हो पाती क्योंकि सारे बच्चे के बार मिलने नहीं आ पाते या कई बार सेम टाइप का इंटरव्यू आप देखना भी नहीं चाहते, लेकिन एक हज़ार से ज़्यादा बच्चे सेलेक्ट हुए हैं। पवन का अब अगला टारगेट है हरियाणा में ही जेई बनने का। क्या टारगेट है पवन आपका?
हाँ सर, मतलब आगे जैसे ही हमारे को अवसर मिलता है जेई के लिए हरियाणा स्टेट में, तो हम उसके लिए सर के साथ मिलकर और तैयारी करेंगे और आगे उसकी प्रिपरेशन जारी रखेंगे।
हाँ, तो अभी इनको ज्वाइनिंग मिल गई है, नौकरी कर रहे हैं, प्रैक्टिकल लेवल पे चीज़ें सीख रहे हैं और जेई की भी तैयारी करने का इनका मकसद है। मैं बता दूं हरियाणा के अगर आप हो तो हरियाणा में जब जेई की वैकेंसी आएगी, अगर आपकी तैयारी थोड़ी सी भी ठीक ठाक है तो आप आसानी से हासिल कर ले जाओ, क्योंकि बाहर वाले, बाहर के स्टेट वाले कई बार अप्लाई नहीं कर पाते हैं और हरियाणा के स्टेट को कई सारे बेनिफिट्स भी मिलते हैं। तो आप एक ठीक ठाक तैयारी अगर कर बैठे हो तो हरियाणा जेई का जब भी वैकेंसी आई उसकी तैयारी जरूर करना। या हरियाणा में alm या शिफ्ट अटेंडेंट की जो पोस्ट आती है उसकी तैयारी आप करोगे तो ज़रूर आपको सफलता मिलेगी। पवन, आपने तैयारी की कैसे, की चीज़ों को मैनेज किया, पढ़ा कैसे, क्वेश्चन वगैरह कैसे सॉल्व किया, सीखा कैसे? क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जो कंफ्यूज रहते हैं सर पढ़े कहाँ से शुरू करें, कौन सी बुक का इस्तेमाल करें, नोट्स कौन से इस्तेमाल करें।
सर मैंने तो आपने जो कोर्स कराया था वो पूरा कोर्स किया था और उसके साथ में आपने तैयारी के लिए मतलब जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन हमारे को,
आप पकड़ो, आराम से बोलो, आप दो चार मिनट आपके पास पूरा टाइम है।
जैसे कि सर ने हमारे को कोर्स कराया था वो सारी Videos हमने देखी थी और उसके बाद में सर उसकी हर टॉपिक की उसके बाद में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन कराते थे प्रीवियस जो एग्ज़ाम के अंदर आए हुए हैं। तो मैंने तो उसके अलावा तो अलग से तो कुछ भी नहीं पढ़ा था, जो कोर्स सर ने करवाया था वो, और उसके बाद में जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन जो सर तैयारी करवाते थे साथ में, तो वो दोनों चीज़ें ही बार बार उसका रिवीजन किया था और यही काफ़ी था इस एग्ज़ाम के लिए तो।
तो ये थे पवन जो आज सुबह तीन बजे तीन बजे क्या घर से आप निकले थे दो बजे। तीन बजे आपने ट्रेन पकड़ी और सुबह दस बजे ये career will के ऑफिस में आए। मेरे से मुलाकात लगभग ग्यारह बजे हुई। अब यहाँ से ये राकेश सर से मिले और गोपाल सर से मिले और कुछ लोगों से मिले। अब दोबारा आपकी ट्रेन पाँच बजे है, साढ़े पाँच बजे ट्रेन पकड़ के वापस जाना भी है।
ये सर साढ़े पाँच बजे ट्रेन।
कई बार और भी बच्चे होते हैं लखनऊ के या आसपास के बिहार के, गोला देते हैं बच्चे कि सर नौकरी मिलने के बाद मिलने आएँगे, केवल पॉलिश मारते हैं। पॉलिश मारना चिंटू को आता है, शॉर्ट नोट्स बनाना नहीं आता ना, रिवीजन करना नहीं आता, कैसे पढ़ना है जो बताया जाएगा उसको फॉलो करना नहीं आता। बस चिंटू क्या बोलता है, सर सिलेक्शन जब हो जाएगा तो आपसे मिलने आएँगे, आप ना मिलने आओ अलग बात है, लेकिन जो चीज़ें आपको कही जाए पढ़ने के लिए उसको आपको फॉलो करना है। जिस दिन आपका सिलेक्शन होगा आप मैसेज करो ना करो, मिलने आओ ना मिलने आओ, जब आपकी मेहनत सफल होती है तो उसमें कुछ अंश हमारा या प्लेटफॉर्म का होता है, तो हमारी मेहनत भी अपने आप सफल हो ही जाती है। तो हमें अंदर से खुशी मिलती है कि आपकी सफलता में हमारी सफलता। तो आपका मेन टारगेट होना चाहिए मेहनत करके नौकरी पाना। आप न भी मिलने आओ तो भी कोई बात नहीं। पवन, और आखिर में आपको अपने दिल की कुछ बात कहनी है, कुछ भी हो जो भी दिल में आप कहना हो कह डालो अगले पाँच मिनट तक।
सर जैसे भी मेन तो क्वेश्चन यही रहता है स्टूडेंट का कि हम सक्सेस एग्ज़ाम के अंदर सक्सेस कैसे हों, और उसके लिए सिंपल यही तरीका है कि जो भी हमारे गुरुजन हमारे को पढ़ाते हैं उसका हम पूरा उसकी तैयारी करें, और उसके बाद में अगर उस उसके ऊपर पूरा हम कंसंट्रेट करके और रेगुलरिटी बनाए रखेंगे तो सफलता निश्चित मिलती है सर।
और कुछ कहना है? आप घबरा क्यों रहे, बोलो आप।
इसके अलावा तो सर और तो कुछ नहीं कहना सर, क्योंकि यही मेन तो हम जिस पर्पज़ के लिए यहाँ पे आप लोगों से पढ़ते पढ़ते हैं तो वो यही है सर भी आप जितना हमारे को पढ़ाते हो इसके अंदर, उसके अंदर हमारे को पूरा लगन और मेहनत से जिस हिसाब से आप हमारे को आदेश देते हो भी ऐसे ऐसे आपको एग्ज़ाम के लिए तैयारी करनी है, तो उस हिसाब से अगर हम आपके अनुसरण करते हैं तो सफलता पाने में कोई कठिनाई मेरे हिसाब से तो नहीं आती। और आपका बस जो आदेश है उसी की पालना मैंने की है और उसी के हिसाब से जो मेरे को प्राप्त हुई है।
जब आप यहाँ आने वाले तो बीवी ने मना नहीं किया कि क्या जा रहे हो, इतनी दूर हो गया सिलेक्शन अब छोड़ो, मना नहीं किया?
नहीं सर, किसी ने भी मना नहीं किया, और अगर मना किया करता भी तो मैं रुकता नहीं सर उनसे।
रुकते नहीं आप।
हाँ।
जब आप अंगूठी खरीदने गए तो बीवी ने मना नहीं किया हमको तो अंगूठी दिया नहीं कभी, सर को अंगूठी देने जा रहे हो, कुछ कहा नहीं?
नहीं सर, किसी ने मना नहीं किया। उन्होंने बोला भी जैसे आपकी इच्छा है आप उस हिसाब से कुछ भी करो, आपका ये फैसला है।
तो ये थे पवन। पवन ने अपनी जर्नी आपके साथ शेयर की कि अगर आदमी तैंतीस चौंतीस साल की उम्र में जा कर के अपनी पहली गवर्नमेंट जॉब हासिल कर सकता है तो आपकी एज अगर सत्ताईस, अट्ठाईस या तीस है तो आपको हिम्मत तो नहीं हारनी चाहिए। लेकिन हाँ जब भी आप तैयारी स्टार्ट करो तो मेहनत से पढ़ो। टाइम काटने से सिलेक्शन नहीं होगा। अक्सर हम तीन साल, चार साल या दो साल से तैयारी कर रहे हैं। अगर आप जेन्युइनली तैयारी कर रहे हो आठ महीने, दस महीने छः महीने, एक साल तो कहीं ना कहीं आपका सिलेक्शन हो जाता है। अगर आप इंटेंसिटी के साथ रेगुलर बेसिस पे तैयारी करते हो तो। ऐसा कोई भी बच्चा मैंने नॉर्मली नहीं देखा जो सीरियसली तैयारी करता है और दो साल, तीन साल तैयारी करता है और उसका कहीं सिलेक्शन नहीं हुआ। कई बार आप तैयारी लंबे समय तक करते हो लेकिन आप बीच में भटकते हो, जो चीज़ें पढ़नी चाहिए वो चीज़ें छोड़ करके जो चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं उसको पढ़ते हो तो इसलिए जैसे कई बार आपका सिलेक्शन नहीं हो पाता है। लेकिन जो बच्चा टू द पॉइंट पढ़ता है और एग्जाम देता है उसका सिलेक्शन आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों जरूर होता है। पवन उसके एक एग्जाम्पल हैं कि परिवार भी था, उसके बाद भी समय निकाल करके इन्होंने पढ़ाई की और सिलेक्शन पाया। तो पवन को मेरी तरफ से और आप सभी लोगों की तरफ से बहुत बहुत बधाई हो। पवन, ख़त्म करें इंटरव्यू और कुछ? बस। तो हमारी पवन के साथ एक मुलाकात थी। मैं चाहूँगा अगली मुलाकात मेरी आपके साथ हो। आप में से जब कोई आएगा तो मुझे खुशी होगी जब इस प्लेटफॉर्म पे आप खड़े होंगे तो। आप जब आते हैं तो आपके चेहरे को देख करके मेरे भी दिल में खुशी तो आती ही है। तो आप में से जब कोई अगली बार आएगा तो उससे दोबारा मुलाकात होगी। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.